नमस्कार। आप झूठ बोलते हो, लेकिन एक बात ध्यान रखना, ऐसे व्यक्ति से कभी झूठ मत बोलना। अगर आपने ऐसे व्यक्ति से झूठ बोला ना तो ध्यान रखना स्वयं भगवान भी आपको माफ नहीं करेंगे। भगवान श्री कृष्ण गीता में कहते हैं कि ऐसे व्यक्ति से अगर तुम झूठ बोलोगे ना तो मैं भी तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगा। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि जो व्यक्ति आपके ऊपर अंधा विश्वास करता हो, जो व्यक्ति आपके झूठ को भी सच मानता हो, जो व्यक्ति आपके सुख दुख में काम आता हो और जो व्यक्ति आपका हित चाहता हो, उस व्यक्ति से कभी झूठ मत बोलना, उस व्यक्ति के साथ में कभी दगा मत करना और उस व्यक्ति के साथ में कभी धोखा मत करना। अगर आपने ऐसा किया ना तो मैं भी तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगा। तो लाइफ में एक बात जरूर ध्यान रखना, चाहे आपका दोस्त हो, चाहे आपका रिश्तेदार हो, चाहे आपका बिजनेस पार्टनर हो, चाहे आपका कुछ भी लगता हो, अगर वो आप पर विश्वास अटूट करता है, वो आपका हित चाहता है, वो आपके सुख दुख में काम आता है, तो ऐसे व्यक्ति से झूठ कभी मत बोलना। क्योंकि जब आप ऐसे व्यक्ति से झूठ बोलोगे ना और जब उसे सच्चाई पता चलेगी ना तो वो कुछ नहीं करेगा, वो आपसे दूर हो जाएगा, वो आपका साथ छोड़ देगा। और जो झूठ, जो धोखा और जो दगा का उसका नुकसान होगा ना उस सामने वाले व्यक्ति का, वो भगवान भरपाई कर देंगे। लेकिन जो झूठ आपने बोला उसके लिए उस झूठ की भरपाई भगवान भी कभी नहीं करेंगे। भगवान आपको माफ कभी नहीं करेंगे, उल्टा सजा देंगे। तो किसी भी कंडीशन में, किसी भी सूरत में ऐसे व्यक्ति से कभी झूठ मत बोलना, ऐसे व्यक्ति के साथ में कभी दगा मत करना, कभी धोखा मत करना, जिस व्यक्ति का मन साफ है और जो व्यक्ति हमेशा आपके हित की बात करता हो। अपने फायदे के लिए उसका अहित मत करना, किसी भी सूरत में मत करना। तो भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि ऐसे व्यक्ति से कभी झूठ मत बोलना जो आपके सुख दुख में साथ रहता हो, जो आपका हित चाहता हो, जो आप पर अटूट विश्वास करता हो और जो आप पर अथाह प्रेम करता हो। ऐसे व्यक्ति से कभी झूठ मत बोलना, वरना यह आपके जीवन की सबसे बड़ी गलती होगी।